जहां देश भर में परेवण बचाने के लिए NGT सक आदेश और फैंसले ले रहा है वहीं ही माचल के मंडी जिला में कुछ लोग परेवण के साथ सरयाम खिलवार करते नजर आ रहे हैं ऐसा ही एक मावला मंडी जिला मुख्याले से 10 किलोमेटर दूर मजवार पंचायत में देखने को मिल रहा है जहां पर गाउं के लोगों ने ठेकेदार पर मनवाने धंग से डंपिंग करने का रोप लगाया है गाउं के लोगों के इंसवार हद तो तब होगी जब उन्होंने ठेकेदार को ऐसा करने से रोका तो उटा ठेकेदार राजनितिक धौंस निखा कर धरले से सड़क किनारे और जंगल में डंपिंग कर रहा है मजवार में कई जगों पर सड़क के किनारे मिट्टी के ठेर लगे हुएं जिस कारण बाहन चालकों के साथ पादल चलने वालोगों को भी आवाजाही करने में दिखतें पेशा रही है गरामनों के इनसार मजवार स्कूल में भवन इन्वान के लिए प्लाट बनाया जा रहा है और यहां पर भारी मातरा में मिट्टी भी निकल रही है और इस कारे में तनाथ ठेकेदार अपनी मर्जी से ही इस मिट्टी की डंपिंग सड़ किनारे और जंगल में कर रहा है गाउंबॉलों ने इसके खिलाब जल से जल कारवाई की मांग की है यहाँ पर ऐसा है कि हमारे जो गौर्मेंट सीने सकेंडरी स्कूल मजवाड है इसमें एक बिल्डिंग का कारे होना है तो उसके लिए ठेकेदार के दोरा कटिंग करवाई जा रही है जो की बेतर्तीब ढंग से हो रही है और स्कूल आज के दोरान ही ठेकेदार वहाँ से जेसी भी और ट्रेक्टर लगाके उसको बेतर्तिव ढंग से सडक के किनारे और मैदानों में हर कहीं फैंका जा रहा है जिसके की परеफरन भी पुरभावित हो रहा है और यहां के रोड में चलने वाले जो चालक हैं उनको भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है जब स्थानी लोगों ने ठेकेदार के साथ इस बारे में बात की और उसको यहां पे मिटी फेंकने से मना किया तो ठेकेदार लोगों को धमकाने लग गया कि मेरा राजनितिक रसूख होने की वज़ा से मैं आपके साथ ऐसा कर दूँगा वैसा कर दूँगा तो उसकी वज़ा से लोग कुछ बोल नहीं पाए और ठेकेदार ने अपनी मनमानी से जहां मर जी वहां मिटी फेंक रखी है तो विभाग से हम चाहते हैं कि वो उसके देखे और इसके विरुद उचित कारवाई अमर में लाए